हेलो फ्रेंड, आप सबका राय कोचिंग सेंटर में हार्दिक हार्दिक अभिनंदन है। आप सबसे अनुरोध है कृपया कर इस चैनल को सब्सक्राइब, इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें तथा बेल का आइकन को अवश्य दबा दें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आप तक शीघ्र से शीघ्र पहुंच सके। आज हम MODEL ACTIVITY TASK के अंतर्गत क्लास टेन के GEOGRAPHY के प्रश्नों के उत्तर आपके समक्ष प्रस्तुत करने वाले हैं। चलिए देखते हैं। मरुस्थलीय क्षेत्रों में वायु कार्य प्रधान क्यों होता है? इसका उत्तर देखिए एक नंबर का, मरुस्थलीय क्षेत्रों में वायु का प्रमुख कार्य अपरदन होता है। वायु मुख्य रूप से अवघर्षण प्रक्रिया द्वारा अपरदन क्रिया करती है। मरुस्थलीय क्षेत्रों में वायु कार्य प्रधान होने के कारण पहला बताया गया है उद्भिज शून्यता। मरुस्थलीय प्रदेशों में अत्यंत कम वर्षा होती है, इससे यहाँ उद्भिज प्रजाति कम होती है एवं कुछ कुछ उद्भिज जैसे कि खजूर, बबूल निक्षिप्त रूप से अवस्थित होते हैं, इसीलिए वायु तीव्र से क्षय यानी अपरदन करती है। दूसरा है बाधाहीनता। मरुस्थलीय अंचलों में जनसंख्या विरल होने से हवा यहाँ तीव्र वेग से बहती है, फलस्वरूप मिट्टी और चट्टानों का क्षय होना तीव्र होता है। तीसरा पॉइंट, आंधी तूफान। उद्भिज और घरों के अभाव में हवाएं तीव्र गति से बहकर क्षय करती है। चौथा, उष्ण और शुष्क हवाएं। मर हेडिंग है तो मरुस्थलीय अंचल में हवाएं उष्ण और शुष्क होती है, जिससे चट्टान और मिट्टी का अपरदन सहज ही होता रहता है। पांचवा पॉइंट है शुष्क झुरझुरा मिट्टी। लंबे समय तक वर्षा के अभाव में यहाँ की मिट्टी शुष्क और झुरझुर होती है, प्रबल वायु में सहज उड़ जाती है, इसीलिए 0.02 mm से 0.05 mm विशिष्ट बालू के कण वायु के अपरदन के कार्य में विशेष सहयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है, वैश्विक जलवायु परिवर्तन किस प्रकार सुंदरवन को प्रभावित किया है? तो वैश्विक जलवायु परिवर्तन निम्न प्रकार से सुंदरवन को प्रभावित किया है। एक नंबर, सुंदरवन का विलुप्त होना, सुंदरी वृक्ष का विलुप्त होना। वैश्विक जलवायु परिवर्तन के फलस्वरूप प्रदूषण और तापमान तापमात्रा के बढ़ने के कारण समुद्र का जो जल स्तर है वो बढ़ रहा है, वहीं उसकी लवणता भी बढ़ रही है, जिसके फलस्वरूप सुंदरी वृक्ष विलुप्त होती जा रही है।
दूसरा हेडिंग है समुद्री जल स्तर के बढ़ने से द्वीप भूमि का डूबना। वैश्विक जलवायु परिवर्तन के फलस्वरूप सागर का जो जल स्तर है दिन दिन बढ़ रहा है। इससे सुंदरवन का सागर तटीय प्रदेश के कुछ अंश डूब रहा है। इसका असर सुंदरवन के उद्भिज और प्राणियों पर भी हो रहा है। अगला क्वेश्चन है, वर्षा के जल का संग्रहण क्यों आवश्यक है? तो वर्षा के जल का संग्रहण की आवश्यकता नदी प्रवाह विहीन क्षेत्र में निम्न कारणों से वर्षा के जल का संग्रहण आवश्यक है। पहला है पीने योग्य जल की प्राप्ति के लिए, दूसरा है खेती की सिंचाई के लिए, तो तीसरा है स्थानीय कारखानों में जल की आपूर्ति के लिए, तो चौथा है मछली पालन के लिए, तो पांचवा है पशुपालन हेतु जल की आवश्यकता और छठा जल की दैनिक जरूरतों को पूरा करना। चौथा प्रश्न है एल नीनो या ला नीना किस प्रकार भारत की मानसूनी हवा को प्रभावित करती है? तो देखिए, एल नीनो तथा ला नीना का भारत की मानसून हवा पर प्रभाव। एल नीनो का प्रभाव प्रशांत महासागर से जब एल नीनो हिंद महासागर में पहुंचती है तो हिंद महासागर का तापमान अचानक ही बढ़ जाता है। इससे हिंद महासागर से उत्पन्न होने वाली जो ग्रीष्मकालीन यानी दक्षिणी पश्चिमी मानसून हवाएं कमज़ोर पड़ जाती हैं। इसके फलस्वरूप भारतीय उपमहादेश में वर्षा कम होती है एवं सूखे की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। दूसरा इसका ला नीना का प्रभाव, तो प्रशांत महासागर से होकर जब ला नीना हिंद महासागर में पहुंचती है तो इसके प्रभाव से हिंद महासागर में उच्च वायु दाब का गठन होता है। इससे भारतीय उपमहादेश की ओर आने वाली ग्रीष्मकालीन मानसूनी हवाएं प्रबल हो जाती है तथा पर्यटन वर्षा करती है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।